देश का नाम खराब कर रही है भाजपा एक वक्त हुआ करता था जब हिंदुस्तान का सही माइनों में बाहरी दुनिया में डंका बसता था और हिंदुस्तान और हिंदुस्तानियों का नाम प्रेम और सम्मान के साथ लिया जाता था लेकिन जब से भाजपा सरकार सत्ता में आई उस दिन से ही देश का नाम दुनिया भर में खराब हो गया और इसका सीधा कारण है अन्भक और उसकी भाजपाई सरकार की विफल नीतिया ऐसा कोई देश नहीं जो साहब ने सत्ता में आने के बाद से ना घूमा हो लेकिन हकीकत ये है कि इतना घूमने के बाद भी साहब देश को उन सभी देशों से कुछ नहीं दिलवा पाए साहब ने सत्ता में आने के बाद से इन देशों में अपनी आत्राओं को देश की तरक्की के साथ जोड़ा लेकिन ये पूरी तरह से जूट साबित हुआ और विकास के नाम पर ठगा गया अब ये किसी से नहीं छुपा है कि ये आत्राओं साहब ने सिर्फ अपना शौक पूरा करने के लिए की और देश को इससे फाइदा होने की जगा नुकसान ज्यादा हो गया और देश आज 2014 में की गई उसी गलती की सजा भुगत रहा है